हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो आज आपके साथ मैं और एक बहुत ही खूबसूरत mangalsutra की डिज़ाइन लेके आई हूँ, जो कि दिखने में बहुत ही खूबसूरत है। आप इस mangalsutra को घर पर आसानी से बना सकते हो। mangalsutra बनाने के लिए यहाँ पर हमें लेना है इस तरह के गोल्ड मोती। यहाँ पर हमें लेना है इस तरह के क्रिस्टल वाले ब्लैक मोती। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से बड़े वाले ब्लैक मोती लिया है। इसी के साथ यहाँ पर हमें लेना है छोटे वाले क्रिस्टल वाले ब्लैक मोती। ये देखिए इस तरह के। यहाँ पर लेना है इस तरह का पेंडेंट। आप यहाँ पर कोई भी पेंडेंट ले पुरोने के लिए धागा। पहले यहाँ पर हमें धागा लेना है। धागे को यहाँ पर हमें फोल्ड करते हुए इस तरह से डबल लेयर धागा लेना है। तो इस तरह से मैंने धागा फोल्ड करके लिया है। यहाँ पर हमें पीछे कट लगाकर इस तरह से बांध देना है। तो यहाँ पर मैंने इतना धागा लिया है। आपको जितना लॉन्ग mangalsutra चाहिए यहाँ पर आप उतना धागा ले सकते हो। धागे को यहाँ पर हमें आगे की ओर अलग अलग कर लेना है और यहाँ पर हमें सुई से बांध लेना है। सुई में मैंने इस तरह से सिलाई वाला धागा परो लिया है। इस तरह से यहाँ पर हमें धागे से बांध लेना है। यहाँ पर मैंने इस तरह से दोनों धागों को सुई से बांध लिया है। अभी यहाँ पर हमें एक सुई में पहले गोल्ड मोती पुरो लेना है। तो यहाँ पर मैंने तीन गोल्ड मोती पुरो लिया है। इसी तरह से ये वाले धागे में भी यहाँ पर हमें तीन गोल्ड मोती पुरो लेना है। यहाँ पर अभी हमें एक ब्लैक मोती पुरो लेना है। इस तरह से पकड़ते हुए ये वाली सुई से पुरो लेना है। ये देखिए इस तरह से दोनों धागों को यहाँ पर हमें इस तरह से खींचते हुए मोती को ऊपर की ओर ले जाना है। फिर से इसी तरह से यहाँ पर हमें दोनों धागों में इस तरह से एक गोल्ड मोती पुरो लेना है। तो इसी तरह से ये वाले धागे में भी यहाँ पर हमें एक गोल्ड मोती पुरोना है। यहाँ पर अभी हमें फिर से एक क्रिस्टल वाला ब्लैक मोती पुरोना है। तो यहाँ पर मैंने छोटा वाला ब्लैक मोती पुरो लिया है। यहाँ पर अभी हमें फिर से गोल्ड मोती पुरोना है। देखिए इस तरह से, इसी तरह से ये वाले धागे में भी यहाँ पर हमें एक ब्लैक और एक गोल्ड मोती पुरोना है। यहाँ पर अभी हमें एक बड़ा वाला ब्लैक मोती लेना है। इस तरह से पुरोना है और इस तरह से पकड़ते हुए ये वाली सुई से पुरो लेना है। ये देखिए इस तरह से सुई को यहाँ पर हमें पुरोना है और दोनों धागों को इस तरह से आहिस्ता से खींचते हुए मोती को ऊपर की ओर ले जाना है। फिर से इसी तरह से यहाँ पर हमें एक सुई में एक गोल्ड मोती पुरो लेना है।
इसी तरह से ये वाली सुई में भी यहाँ पर हमें एक गोल्ड मोती पुरोना है। यहाँ पर अभी हमें एक ब्लैक मोती पुरोना है, ये देखिए इस तरह से, और एक छोटा वाला गोल्ड मोती पुरोना है। इसी तरह से ये वाले धागे में भी यहाँ पर हमें एक ब्लैक और एक गोल्ड मोती पुरो लेना है। ये देखिए इस तरह से। यहाँ पर अभी हमें एक सुई में एक बड़ा वाला ब्लैक मोती पुरोना है और इस तरह से पकड़ते हुए ये वाली सुई से पुरोना है और दोनों धागों को इस तरह से खींचते हुए मोती को ऊपर की ओर ले जाना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हमारी डिज़ाइन बनेगी। फिर से इसी तरह से एक गोल्ड और एक ब्लैक, फिर से गोल्ड इस तरह से मोती पुरो लेना है। इसी तरह से ये वाले धागे में भी यहाँ पर हमें एक गोल्ड और एक ब्लैक, फिर से गोल्ड इस तरह से मोती पुरोना है। एक सुई में यहाँ पर हमें इस तरह से बड़ा वाला ब्लैक मोती पुरोना है और इस तरह से पकड़ते ये वाली सुई से पुरो लेना है। आपको देखने के बाद में समझ में आया होगा कि मैंने किस तरह से मोतियों को पुरोया है। इसी तरह से यहाँ पर हमें बराबर मोतियों को पुरोते जाना है। तो आप देख सकते हो कितनी खूबसूरत यहाँ पर हमारी डिज़ाइन बनकर तैयार हो चुकी है। आपको जितना लॉन्ग चाहिए यहाँ पर आप आगे मोतियों को बढ़ा सकते हो। यहाँ पर मैंने Short mangalsutra बनाया है तो मैंने इतना ही डिज़ाइन को गले के बराबर बना लिया है। आप आगे भी मोतियों को बढ़ा सकते हो। तो इतना मैंने दोनों साइड बना लिया है। अभी इसे यहाँ पर हमें पेंडेंट को लगा लेना है। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से पेंडेंट में सुई को पुरो लिया है। यहाँ पर हमें सुई को निकाल देना है। बीच में से इस तरह से पकड़ते हुए पेंडेंट को इस तरह से पुरो लेना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हमारा पेंडेंट अच्छे से फिक्स हो जाएगा। यहाँ पर हमें मोतियों को पेंडेंट की ओर लाना है। तो इसी तरह से यहाँ पर हमें दूसरी साइड भी पेंडेंट को लगा लेना है। इस तरह से पेंडेंट में सुई को पुरो लेना है। यहाँ पर भी हमें सुई को निकाल देना है। इस तरह से बीच में से पकड़ते हुए पीछे की साइड यहाँ पर हमें इस तरह से पुरो लेना है। तो यहाँ पर हमारा ये साइड भी पेंडेंट को अच्छी तरह से फिक्स हो जाएगा। इस तरह से यहाँ पर हमने दोनों साइड पेंडेंट को लगा लिया है। अभी यहाँ पर हमें पीछे स्क्रू लगा लेना है। तो इस तरह से पहले स्क्रू को पुरो लेना है। तो यहाँ पर मैंने सुई को बांध लिया है, स्क्रू को पुरो लिया है। यहाँ पर हमें सुई को निकाल देना है। स्क्रू के बराबर यहाँ पर हमें अच्छे से नॉट लगा लेना है।
ये देखिए इस तरह से एक्स्ट्रा धागा यहाँ पर हमें कट कर देना है। इसी तरह से यहाँ पर हमें दूसरी साइड भी स्क्रू को लगा लेना है। यहाँ पर हमने दोनों साइड स्क्रू को लगा लिया है। तो यहाँ पर हमारा आज का ये बहुत ही खूबसूरत mangalsutra design तैयार है। दिखने में बहुत ही खूबसूरत है और बनाने में बहुत ही आसान है। तो आपको मेरी आज के ये mangalsutra की डिज़ाइन कैसे लगी आप मुझे कमेंट करना। और मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपको और भी किस तरह के mangalsutra design सीखना है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो। और मेरे चैनल पर आपको और भी बहुत से खूबसूरत mangalsutra की डिज़ाइन मिलेगी, जाकर देखना।